हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आप लोगों का हमारे YouTube channel easy to learn by jeeten sir में स्वागत है। दोस्तों, आज मैं लेके आया हूँ CAIIB ABM के यूनिट 12 के न्यूमेरिकल्स को। हम न्यूमेरिकल्स पार्ट को समझेंगे दोस्तों और देखेंगे कि किस तरह के क्वेश्चन एग्जाम्स में पूछे जा सकते हैं और आपके कंसेप्ट को क्लियर करने की कोशिश करते हैं दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो हम लोग देखते हैं मैकमिलन बुक के पेज नंबर 125 पे क्वेश्चन नंबर 8। ठीक है दोस्तों, तो इसमें है I am 50 year old retired at the age of 60, मतलब 50 साल के हैं और रिटायर होंगे 60 साल में। To live 10 year more, और 10 साल जीना चाहते हैं। If I want to spend rupees ten thousand per month, अगर दस हज़ार रुपये पर मंथ बचाना चाहते हैं, how much should I save by the age of 60, 60 साल होते होते, रिटायर होते होते इनको कितना पैसा सेव हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, assume rate of state, interest 8% है and what is the required saving if the interest rate is only 5%, अगर 5% हो जाएगा तो सेविंग कितना करना पड़ेगा। ठीक है दोस्तों, तो आप देखें दोस्तों, इसमें तो ये है कि 60 साल तक इनको पेमेंट मिलती है दोस्तों, उसके बाद, अ, 10 साल और जो रहना है उसके लिए, अ, कंजु-, कंजप्शन के लिए पैसे कहाँ से लाएंगे, तो वही ये बता रहे हैं कि दस हज़ार रुपये हम पर मंथ सेविंग करेंगे और 10 साल तक। ठीक है दोस्तों, क्योंकि सिक्सटी, पचास से साठ दस साल हुआ, मतलब 120 मंथ ये देंगे दस हज़ार रुपये। ठीक है दोस्तों, अब देखें दोस्तों, इसमें आप एन्यूटी बन गया ये दस हज़ार रुपये हर महीने। अब इसको यहाँ लिखा नहीं है कि महीने के पहले में दे रहे हैं या महीने के लास्ट में दे रहे हैं। ठीक है दोस्तों, तो इसको आप चाहे, अ, future value of, uh, ordinary annuity calculate कर लें या future, uh, value of annuity due calculate कर लें। अगर एन्यूटी ड्यू करेंगे थोड़ा सा ज़्यादा आएगा दोस्तों, और ऑर्डिनरी करेंगे तो थोड़ा सा कम आएगा। तो क्वेश्चन में नहीं दिया है तो नॉर्मली ऑर्डिनरी एन्यूटी कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है दोस्तों, तब देखें इसमें क्या करेंगे आप लोग, इसमें सीधा सा है फार्मूला क्या है, future value of ordinary annuity क्या फार्मूला है, A plus into one plus R to power N minus one divided by R, यही है फार्मूला। मैं फिर से क्लियर लिख देता हूँ दोस्तों, future value of ordinary annuity equal to A into one plus R to the power N minus one divided by R, यही है दोस्तों फार्मूला। इसमें रख दीजिए ए इक्वल टू टेन है और टेन है टेन थाउजेंड, आर कितना है एट परसेंट, मतलब point zero eight, one point zero eight हो गया दोस्तों, और एन की जगह क्या लिखेंगे वन ट्वेंटी। ठीक है दोस्तों, अब One point zero eight to the power one twenty कैसे कैलकुलेट करेंगे दोस्तों? इसका हमने लिंक अपने वीडियो का डिस्क्रिप्शन में पहले दिया हूँ दोस्तों, ठीक है? तो आप निकाल लेंगे, ये अच्छा खासा अमाउंट आता है दोस्तों, काफ़ी करोड़ों में रुपए आएँगे इनके पास, ठीक है दोस्तों? हमें लग रहा है आपको इतना ही सफिशियंट है इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए, ठीक है दोस्तों? अब दूसरा आता है दोस्तों question, what is required saving if the interest rate is only five percent. तो इसमें कुछ नहीं करना है दोस्तों, इसमें केवल जहाँ आठ परसेंट है वहाँ पाँच परसेंट लिख देंगे, ठीक है दोस्तों, और तब कितना सेविंग हुआ ये पता चल जाएगा। और अगर हमें वही सेविंग चाहिए जो आठ परसेंट पे हो रही थी, तो ये जो पर मंथ दोस्तों, जो per month ten thousand rupees इनका था, ये बढ़ जाएगा। हो सकता है पंद्रह हज़ार हो जाए या बारह हज़ार रुपये पर मंथ सेव करना पड़े सेम अमाउंट सेव करने के लिए। हमें लग रहा है दोस्तों आप इस क्वेश्चन को समझ गए होंगे, अपने स्तर पे लगाइए दोस्तों। अगर कुछ प्रॉब्लम होती है तो हमें डिस्क्रिप्शन में बताएँ, हम फुल डिटेल इसका सॉल्व करके दे देंगे, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, question number nine, how long will it take for five hundred to grow to two thousand at the following interest rate. मतलब बता रहे हैं कि पाँच सौ रुपये कितने साल लेगा दो हज़ार होने में, ठीक है दोस्तों, मतलब चार गुना होने में। अब रेट ऑफ इंटरेस्ट दिया है, ए में फोर परसेंट, बी में टेन परसेंट एंड सी में ट्वेल्व परसेंट। पहले हम लोग फोर परसेंट वाला देखते हैं दोस्तों। तो देखें दोस्तों, इसमें हम लगा सकते हैं रूल नंबर सेवेंटी टू। तो सेवेंटी टू रूल क्या बोल रहा है दोस्तों कि जो भी इंटरेस्ट रेट है सेवेंटी टू को डिवाइड कर देंगे तो जो आएगा उतने समय में हमारा अमाउंट डबल हो जाता है, ठीक है दोस्तों। तो अभी यहाँ हमें केवल सेवेंटी टू रूल पढ़ना है, इसलिए हम केवल सेवेंटी टू पे करेंगे, नहीं तो थ्री टाइम एंड फोर टाइम कैसे होता है उसके भी फार्मूले हैं, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ हम केवल सेवेंटी टू पे ध्यान देंगे। तो सेवेंटी टू डिवाइडेड बाई फोर कर दिए, क्या हो गया, फोर वन जा फोर, फोर थ्री, फोर वन जा फोर, फोर एट जा थर्टी टू। एटीन ईयर में डबल हो रहा है, मतलब एटीन ईयर में फाइव हंड्रेड कितना हो जाएगा दोस्तों, वन थाउजेंड हो जाएगा। अब फिर अब वन थाउजेंड को डबल होने के लिए फिर एटीन ईयर लगेगा, मतलब जो four percent rate of interest रहेगा तो चार गुना होने में थर्टी सिक्स मंथ लगेगा, ठीक है दोस्तों। कंसेप्ट क्लियर हो गया। पहले हम लोग क्या करेंगे, डबल का करेंगे, फिर जो आया उसका डबल करेंगे तो टू थाउजेंड हो जाएगा, मतलब पहले वाले में थर्टी सिक्स ईयर होगा, ठीक है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन टेन परसेंट पे, ठीक है दोस्तों। अगर rate of interest ten percent है तो पाँच सौ रुपये कितने साल में दो हज़ार हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। बहुत ही सिंपल है, इसको सीधा करिए, सेवेंटी टू डिवाइडेड बाई टेन क्या आ गया, सेवन पॉइंट टू, मतलब सेवन पॉइंट टू ईयर में आपका जो पाँच सौ रुपये है वो एक हज़ार हो जाएगा, है ना दोस्तों। अब क्या करेंगे, हमें डबल करना है दो हज़ार, तो सेवन पॉइंट टू फिर से लगेगा, तो मतलब अब कितना हो गया, फोर्टीन पॉइंट फोर ईयर या फोर्टीन पॉइंट थ्री ईयर आपका लगेगा इसमें डबल होने, मतलब चार गुना होने में टू थाउजेंड। ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अगर twelve percent rate of interest है तो कितना समय लगेगा। सिंपली दोस्तों seventy two divided by twelve क्या हो गया, सिक्स ईयर, मतलब आपका अमाउंट डबल होने में सिक्स ईयर लग रहा है तो चार होने में ट्वेल्व ईयर लगेगा, चार गुना होने में। देखें दोस्तों, इस क्वेश्चन से आपको सेवेंटी टू रूल का कंसेप्ट एकदम क्लियर हो गया होगा। ठीक है दोस्तों, अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों क्वेश्चन नंबर टेन। इसमें बोल रहा है दोस्तों what is the effective annual interest rate. Effective पूछ रहा है दोस्तों, इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट की बातें हो रही हैं यहाँ पे। तो हमें क्या है, हमें effective rate annual interest rate का फार्मूला याद होना चाहिए दोस्तों। क्या था, हमने अभी आपको बताया था कुछ देर पहले, तो one plus R to the power N minus one, बस इतना सा है फार्मूला दोस्तों। आर क्या है, ट्वेल्व परसेंट, एन क्या है दोस्तों, मंथली दिया है, देखें यही ध्यान देना है, मंथली दिया है तो मंथली दिया है तो क्या हो जाएगा, N equal to twelve, one plus अब ट्वेल्व परसेंट है, twelve divided by hundred point one two, तो one plus point one two to the power twelve minus one. ठीक है दोस्तों, अब इसको सॉल्व करेंगे तो आपको इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। इसको और सिंपल में मैं लिख देता हूँ दोस्तों, कुछ काम तो आपको करना पड़ेगा दोस्तों, ये इसलिए करना पड़ेगा क्योंकि आपकी प्रैक्टिस भी करानी है दोस्तों, और आप प्रैक्टिस करेंगे तभी एग्जाम में अच्छे से सॉल्व कर पाएंगे। ठीक है दोस्तों, effective rate of interest question number ten का ए ट्वेल्व परसेंट पे क्या होगा दोस्तों, देखें क्लियरली हम यहाँ लिख दे रहे हैं one plus point one two to the power twelve, क्यों, क्योंकि यहाँ मंथली है, माइनस वन। बस इतना सॉल्व करना है दोस्तों, इतना सॉल्व कर दिया आपको इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, हमें लग रहा है आपको ये वीडियो अच्छा लग रहा है दोस्तों। अब क्वेश्चन नंबर टेन के बी को देखते हैं दोस्तों। देखें ये भी है, क्या दिख रहा है, eight percent compound every four month, four month है दोस्तों। इसका मतलब क्या है, इसमें है दोस्तों अगर थ्री मंथ में होता तो क्वार्टरली हो जाता दोस्तों, अब ये फोर मंथ है, मतलब साल में कितने बार कंपाउंड हो रहा है, तीन बार। तो एन इक्वल टू क्या हो गया दोस्तों, तीन। बस यही यहाँ ट्रिक है। कुछ बच्चे चार मंथ लिखा तो इसको क्वार्टरली समझ लेते हैं दोस्तों, क्वार्टरली तीन मंथ का होता है, जबकि यहाँ चार मंथ दिया है दोस्तों, इसमें तीन ही बार कंपाउंड होगा। बस इसी को ट्रिक कहते हैं दोस्तों। क्वेश्चन में एक छोटा सा डिफरेंस दे देता है जिससे आधे सवाल गलत हो जाते हैं दोस्तों। अब देखें इफेक्टिव रेट ऑफ इंटरेस्ट इसका क्या होगा, वेरी सिंपल, अभी हमने बताया आपको formula one plus R to the power N minus one. R कितना दिया है दोस्तों, eight percent, one point zero eight. N कितना है दोस्तों, अभी अभी बताया मैंने, तीन साल लेना पड़ेगा क्योंकि एक साल में तीन कंपाउंडिंग हो रहा है, और माइनस वन यहाँ तीन कर दिए दोस्तों। अब आप इसको सॉल्व कीजिए, सॉल्व वाला पोर्शन आपके ऊपर छोड़ रहा हूँ दोस्तों, इसलिए छोड़ रहा हूँ कि आप इसी बहाने कैलकुलेटर उठाएँगे और अपना कंसेप्ट क्लियर करेंगे। ठीक है दोस्तों, मैं और लोगों की तरह आपको नहीं बताऊंगा कि एक एक पॉइंट पे परसेंटेज कैसे निकालते हैं, दस बटे एक सौ, ये सब नहीं दोस्तों। ऐसा करने से आप कुछ भी नहीं करेंगे और सोचेंगे कि हमने वीडियो देख लिया, एग्जाम में आप गलती करके आएंगे। तो दोस्तों थोड़ी सी मेहनत कीजिए और इस बार CAIIB exam qualify कीजिए। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, I invest rupees five thousand today to purchase an item and expected to sell at ten thousand in eight year. Question देखें दोस्तों, आज जो है पाँच हज़ार रुपये का कोई सामान खरीद रहे हैं और ये आशा कर रहे हैं कि इसको दस हज़ार में बेच देंगे। कितने दिनों में? आठ साल के बाद। ठीक है दोस्तों, पाँच हज़ार खरीद रहे हैं, आठ साल के बाद ये आशा कर रहे हैं कि दस हज़ार में हम इसको बेच देंगे। ठीक है दोस्तों, और दूसरा कंडीशन है, if the interest rate is five percent per annual is this a good deal. वो बोल रहे हैं कि अगर इस पे पाँच परसेंट पर एनुअल इंटरेस्ट होता तो क्या यह डील जो पाँच हज़ार का दस हज़ार में बेच रहे हैं आठ साल में, क्या ये अच्छी डील होती, गुड डील होती? ये हमें बताना है दोस्तों। और दूसरा कंडीशन है, what if the interest rate is twelve percent per annual. अब पाँच परसेंट पे और ट्वेल्व परसेंट पे हमें कैलकुलेट करना है, देखना है दोस्तों कि ये जो दस हज़ार इनको अर्निंग हो रही थी ये प्रॉफिट में है कि लॉस में है। अगर ये प्रॉफिट में है तो गुड डील होगी, अगर लॉस में है तो बैड डील होगी। ठीक है दोस्तों, तो हम कैलकुलेट कर लेते हैं। कैसे कैलकुलेट करेंगे दोस्तों, पाँच हज़ार रुपये है, इसका क्या निकालेंगे, पाँच हज़ार का आठ परसेंट पे, पाँच परसेंट पे आठ साल का फ्यूचर वैल्यू निकालेंगे। ठीक है दोस्तों, फ्यूचर वैल्यू निकालने के लिए हमने आपको फार्मूला पहले ही बताया है, F V equal to P V present value into क्या बोला है दोस्तों, one plus R to the power N. कितना सिंपल फार्मूला है। ठीक है दोस्तों, present value five thousand rupees है। ठीक है दोस्तों, इंटू वन प्लस आर कितना है, फाइव परसेंट, फाइव परसेंट मतलब पॉइंट जीरो फाइव। ठीक है दोस्तों, वन पॉइंट जीरो फाइव, आठ साल। ठीक है दोस्तों, इसको कैलकुलेट कीजिए। देखिए दोस्तों आपको आएगा सात हज़ार के आसपास। इसका मतलब इनका बैड डील है, दस हज़ार से कम मिल रहा है। तो जो इन्होंने डील किया है दोस्तों ये अच्छी डील है, न कि ये पाँच परसेंट रेट ऑफ इंटरेस्ट पे। तो जो इन्वेस्ट किए थे फाइव थाउजेंड रुपीज़ और आठ साल में दस हज़ार में बेच रहे थे, उनके लिए ये वाला डील अच्छा है। ठीक है दोस्तों, न कि फाइव परसेंट। अब देखें ट्वेल्व परसेंट वाला, जैसे ही फार्मूले में फाइव परसेंट की जगह ट्वेल्व परसेंट रखेंगे दोस्तों, ये आपका अमाउंट आ जाएगा लगभग ट्वेल्व थाउजेंड। ठीक है दोस्तों, तो अगर ये पाँच हज़ार रुपये का सामान खरीद के आठ साल में दस हज़ार में बेचते हैं तो इनको पाँच हज़ार का प्रॉफिट मिलता है। लेकिन अगर twelve percent rate of interest पे इन्वेस्ट करते इनको दोस्तों लगभग सात हज़ार का प्रॉफिट होता। इसलिए अगर ट्वेल्व परसेंट का ऑप्शन है तो ट्वेल्व परसेंट का ऑप्शन वाला गुड डील होगा, न कि दस हज़ार में बेचने वाला। ठीक है दोस्तों, हमें लग रहा है आपको ये कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा और आपका सॉल्व क्वेश्चन भी सॉल्व हो गया होगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं दोस्तों। What is net present value when there is no profit और लॉस इन एन इन्वेस्टमेंट। मतलब जहाँ पे कोई प्रॉफिट और लॉस नहीं होगा दोस्तों, वहाँ का नेट PRESENT VALUE क्या होगा? तो हमने आपको पहले ही बताया दोस्तों कि एनपीवी क्या होना चाहिए। एनपीवी अगर, एनपीवी अगर ग्रेटर देन जीरो है, ग्रेटर देन जीरो है दोस्तों तो प्रॉफिट होता है, और लेस देन जीरो है तो क्या होगा दोस्तों, लॉस होगा। और अगर NPV is equal to zero है तो क्या होगा दोस्तों, नो प्रॉफिट नो लॉस। इस केस में क्या होगा, एनपीवी जीरो, इसलिए नो प्रॉफिट नो लॉस। ठीक है दोस्तों, इसी तरह से आप लोग क्वेश्चन को सॉल्व करते रहिए दोस्तों। हम आपके लिए और वीडियो लेके आएंगे दोस्तों और इसके आगे के क्वेश्चन भी सॉल्व करेंगे दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तब के लिए, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों। Thank you for watching this video. Thank you दोस्तों।